हेलो फ्रेंड्स मारी यूटूब चैनल जल पार्ज रैसीपी मा तमारू स्वाग कच्छी मुंबई नू फेमस स्ट्रीट फूड ग्रिल सेंडविच आजे अपड़े तवापर बनावाना छी जो आ टेस्टी ग्रिल सेंडविच नी रैसीपी तमने गमे तो वीडियो ने लाइक कर जो मारी चैनल ले सब्सक्राइब कर जो और नोटिपिकेशन बेल माँ ओल ना निशान पर क्लिक कर जो जेथी करीने तमने मारा नवा वीडियो नी नोटिपिकेशन मरती रैसे तो सेंड्वीच माटे पहला तो आपड़े तेनी लिली चटनी रैडी करी लेए तो तेना माटे एक बाउल आपड़े लिला दाणा लएशु अने धाणा ने आपड़े डाड़ा साथे लेशु हवे तेमा अर्दो बाउल फुदिनाना पाना एड करीशु अने तेमा बहे समारी ने लिला मर्चा एड करी लेशु तो आ सेंडेज थोड़ी स्पाइसीक बने छे में अहीं तिखा मर्चा लिधा छे तो ए प्रमाणे तिखाश एनी वदु हो ए रिते एड करीशु हवे एमा त्रोन चमची सेकेला चणा ना फुत्रा काढ़ी ने एड करीशु आमा दालिया पन एड करी शकाई छे अने सेव पन एड करी शकाई छे हवे एक लिप बुदो रस एड करी लेशु तो आ चटनी स्वाद मा खट्टी मिठी होई छे अने थोड़ी स्पाईसी पन होई छे अने आ स्पेश्याली सेंड विच माटेक बनावेली छे हवे तेमा पाचमची जेटलू मिठु एड करी लेशु तो मिठु अहीं स्वाद अनुसार एड करवानू छे अर्धी चमची संचड एड करीशु अर्धी चमची जीरू एड करीशु औने हवे आने क्रश करी लेशु हवे आमा थोड़ू पाणी एड करी लेई तेने फरीथी मिठ्शी जार मा फेरवी लेईशु तो चटनी आपणी एक दम रेडी छे तो बस आपणी एणी आवीच पेश्ट बनावानी छे तो हवे चटनी ने आपणी साइड पर करी लेई हवे आपणी चौपेट पर त्राण ब्रेड ने गुठवी देईशु औने ब्रेड उपर बटर लगावी लेईशु औने तेने पूरी ब्रेड उपर आरी ते पाथरी लेईशु हवे आपणी चे लीली चटनी बनावी छे तो ए माथी एक चमची चटनी एना पर मुखी लेईशु औने एने पन आखी ब्रेड पर बाथरी लेईशु औने हवे तेना पर बाफिला बटेका ने आरी ते चिप्स बनावी ने मेरे एडी करी छे तो एक एक करी ने एन्याव पर आरी तनी चिप्स कुठवी देईशु हवे तेना पर थोड़ो चाट मसालू बब्रावी लेईशु तो चाट मसाला थी आनो टेस्ट एक दम चटपटो आवे छे जो चाट मसालू ना बब्राव होए तो सेन्विच मसालू पन तमे एना पर बब्रावी शको छो हवे तेना पर जिनी समारेली डूंगली आरी ते मुकी देईशु तो जुओ तमे डूंगली ना खाता होए तो तेने स्कीपपण करी शको छो अने एनी जिग्याय तमे काकडी पन मुकी शको छो हवे अपणे बीजी ब्रेड पर एज रिते बटर लगावी लेशु बटर लगावे बाद हवे तेना पर पन आपणे लिली चट्नी में आरी ते पात्री लेशु तो हवे आ चट्नी लगावी ला भागने आपणे नीचे नी साइडे जवा देशु अने ब्रेड नी उपर फरी थी आपणे बटर अने चट्नी लगावी लेशु हवे तेनी पर टामेटा नी आरी तनी स्लाइड्स कोट फी देशु टामेटा ने आरी ते घोटवया पचे उपर थोड़ा सीमला मिच ना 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 टुकडा मुकी देशु तो मैं ही सीमला मिच ने एक दम पात्री पट्टीमा कटीं करेलू छे अने हवे तेना पर थोड़ो चाट पसालो बबरावी लेशु अने हवे तेना पर तीजी ब्रेड माँ पंड बटर अने चटनी एजरी ते लगावी लेशु औने आ ब्रेटने पन सेंडवीच पर चटनी वाड़ो बाग नीचे जाए एरीते गोठवी लाइशु औने हवे सारी रीते तेने हाथ वड़े थोड़ी प्रेस करी लाइशु तो हवे सेंडवीच आपणे तवापर बनावाना छे तो तेमा थोड़ू बटर मुकी लाइशु तो सेंडवीच ने क्रीस्पी करवा माटे आपणे बटननु प्रमान थोड वदारी राखी शु जेती आपणी सेंडवीच एकदम क्रिस्पी औने एनो कलर एकदम मस्तल लालावे औने हवे सेंडवीच न्यारी ते मुकी देशु। औने बद्धी बाजुती तेने सर्खी करी एना पर एक डी सुन्दी पाड़ी देशु। औने एना पर थोड़ो वजन मुकी देशु। जेती करी आपणी सेंडवीच एकदम सेंडवीच मैकर जेवीच बने। तो तेने ब्याथी त्रोण मिनिट माटे मिडियम गेस पर मैं चडवीली दीछे। औने हवे आपणी तेना पर बटर लगावी लाईशु। तो एक वार चेक करी लेव। के सेंडवीच नीचे थी क्रिस्पी थाईचे के नई मैं पहला चेक करी ली दी हती। तो नीचे थी सेंडवीच एकदम क्रिस्पी थाईगे लीचे। तो उपर आरीते बटर लगावी लेव। અને પછી સેન્વિચને આરીતે પલટાવી લેવી તો સેન્વિચ એકદમ કરિસ્પી થાઈ ગઈ છે અને તેનો કલર પણ એકદમ સરસ લાલ આવિ ગયો છે ત્મે જોઈ શકો છો અને હવે તેને બીચી સઈડે થી પણ કરિસ્પી થવા દઈ શું પણ હવે તેની ઉપર આપણે ડીસ નઈ મુકીએ જો ડીસ મુકીસુ તો સેન્વીચ આપણી એકદમ સોપ્ટ થઈ જસે અને આપણે સેન્વીચને એકદમ ક્રિસ બાજુ થી સરસ ક્રિસ્પી થઈ ગઈ છે તો હવે તેને આપણે નીચે ઉતારી લેશુ પણ એકવાર હું તમને બતાઓ ક આપણી સેન્વિચ કેટલી ક્રિસ્પી થઈ છે તો એના વાજ પૂથીજ આપણે ખવર પળે છે કેટલી ક્રિસ્પી થઈ તો હવે એને આરીતે આપણે લારી ની જે મજ એનું કટિંગ કરીશું તો એને ત્રાણ ઉભી પટી અને ત્રાણ આડી પટી એમ કરી આપણે નો પિસમાય એનું કટિંગ કરી લઇશું અને હવે એને સવ પણ આપણે એરી તે લારી ની જેમજ ડીસમાં કરીશું ઉપરથી તોળુ ચીજ બબરાવી લઇશું અને થોડા લિલા દાણા બબરાવી લઇશું િંડુ નૂજે ની ની નમ દાણાહન નીટા નીા નંમ નંડાળ નીં નૂતાવં ની નંલ નામાંં ની નાણ નૂાના નંમાદા ની